स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे YouTube channel पर। तो आज क्लास ग्यारह के रसायन विज्ञान अभ्यास सात में आज हम लोग पढ़ेंगे kc की गणना कैसे किया जाता है और इसमें जो समीकरण दिया जाएगा उस समीकरण के सहायता से kc का मान कैसे निकालेंगे, आज इस वीडियो में बताया जाएगा। और आप सभी विद्यार्थी इस वीडियो को जरूर देखिएगा और अपने कॉपी में से नोट्स भी करते चलिएगा। तो अब यहाँ पर जैसे एक समीकरण दिया गया है, यम वन है और यहाँ ए है, प्लस है और यहाँ पर यम टू है, बी है। अब इसको गर्म करने पर क्या बन गया, तो मान लीजिए इसको गर्म करने पर बनता है एन वन सी बन गया प्लस एन टू जो है डी बन गया। इसमें kc की गणना करना है, किसकी, kc की गणना करना है। और kc का नाम क्या है, तो साम्य स्थिरांक होता है और साम्य स्थिरांक की परिभाषा जो है कल के वीडियो में बताया गया था। तो कैसे निकाला जाता है kc की गणना कैसे किया जाएगा, तो यहाँ लिखेंगे अग्र अभिक्रिया के वेग। क्या लिखेंगे, अग्र अभिक्रिया के वेग। तो अग्र अभिक्रिया का वेग कैसे निकाला जाता है ये भी बताया जा चुका है कि अग्र अभिक्रिया का वेग, तो अग्र अभिक्रिया का वेग किससे दिखाएंगे, प्रदर्शित करेंगे, तो उसको दिखाते हैं आर एफ से, अनुक्रमानुपाती होगा। अब यहाँ पे देखेंगे ध्यान से, ए के बगल में एम वन है और बी के बगल में क्या है, एम टू है। तो इसलिए जब यहाँ पर इसका सक्रिय द्रव्यमान लिखेंगे तो ए तो रहेगा लेकिन पावर ही में चला, यह एम वन जो है इसके ऊपर आ जाएगा, तो एम वन और यहाँ कोष्टक में क्या बनेगा बी, और बी के जो है कोष्टक में बी के ऊपर पावर क्या रहेगा, एम टू हो जाएगा। तो समझ में आ रहा होगा ना कि यह एम वन जो है और एम टू जो है यह पावर इसके ऊपर हो जाएगा। जब इसका अग्र अभिक्रिया का वेग निकालेंगे तो ये यहाँ का जो एम वन वाला जो मान है यह पावर में चला जाता है, एम टू वाला मान जो है इसके पावर में चला जाता है। अब इस चिन्ह को हटा देंगे तो क्या बनेगा, आर एफ बराबर क्या बनेगा, तो आर के बी क्या हो जाएगा, के एफ हो जाएगा। यहाँ पर ध्यान देंगे यह आर एफ है तो क्या बनेगा, के एफ, और यहाँ पे लिखेंगे ए और ए के पावर क्या रहेगा, एम वन, और बी का पावर क्या रहेगा, एम टू हो जाएगा। अब यहाँ के एफ का नाम क्या है, तो के एफ का नाम आप लोग जानते होंगे कि अग्र अभिक्रिया का वेग स्थिरांक है। चाहे तो यहाँ लिखना चाहे तो लिख लेंगे कि के एफ बराबर होता है अग्र अभिक्रिया का वेग स्थिरांक होता है। इस समीकरण नंबर इसको क्या मान लेंगे, समीकरण नंबर यह हो जाएगा एक हो जाएगा। और यहाँ लिख लेंगे जहाँ, जहाँ के एफ, जहाँ के एफ जो है क्या है, अग्र अभिक्रिया का वेग स्थिरांक है, अग्र अभिक्रिया का वेग स्थिरांक है, अग्र अभिक्रिया का वेग स्थिरांक, वेग स्थिरांक है, स्थिरांक है। तो समझ में आ गया होगा। अब हम लोग पढ़ेंगे पक्ष अभिक्रिया का वेग। तो अग्र अभिक्रिया का वेग जैसे निकाले हैं उसी प्रकार जो है पक्ष अभिक्रिया का वेग भी निकालेंगे। तो यहाँ लिखेंगे पक्ष अभिक्रिया का वेग, पक्ष अभिक्रिया का वेग किससे प्रदर्शित करेंगे, आर बी हो जाएगा, चिन्ह हो जाएगा, अनुक्रमपाती इसको बोला जाता है, याद रखिएगा क्या होगा, अनुक्रमपाती। अब यहाँ देखेंगे सी के बगल में क्या है, एन वन है, तो इसलिए यहाँ लिखेंगे सी के पावर जो हो जाएगा एन वन हो जाएगा, और यहाँ डी के बगल में क्या है, यहाँ पर एन टू है, इसलिए डी के पावर क्या हो जाएगा, एन टू हो जाएगा। तो समझ में आ रहा होगा कि यह चिन्ह जो है कहाँ से आ गया, तो यह हम लोग पढ़े हैं पक्ष अभिक्रिया का वेग जो होता है जो सक्रिय द्रव्यमानों के गुणनफल के क्या होते हैं, अनुक्रमानुपाती होते हैं। अब यहाँ पर एन वन है तो जितना यह मान रहेगा इसकी पावर जो है हो जाता है, एन टू जो है इसका पावर हो गया। अब इस चिन्ह को हटाएंगे, जब चिन्ह हटेगा तो ये लिखेंगे आर बी बराबर क्या बनेगा, के बी हो जाएगा, और यहाँ क्वेश्चन में क्या लिखेंगे, सी पावर क्या रहेगा एन वन और डी पावर क्या रहेगा एन टू। अब इस समीकरण में इसको क्या मान लेंगे, तो इस समीकरण में इसको मानेंगे समीकरण नंबर दो। तो समीकरण दो भी समझ में आ गया होगा, समीकरण एक समीकरण दो कैसे बना आप लोग को अच्छे से समझ में आ रहा होगा। यदि आपको समझ में नहीं आ रहा होगा तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा। तो अब यहाँ लिखेंगे जहाँ, जहाँ अब लिख लेंगे जहाँ के बी क्या है, तो जहाँ के बी जो है पक्ष अभिक्रिया का वेग स्थिरांक है। क्या है, पक्ष अभिक्रिया का वेग स्थिरांक है, पक्ष अभिक्रिया का वेग स्थिरांक, वेग स्थिरांक, वेग स्थिरांक है। क्या नाम है, पक्ष अभिक्रिया का वेग स्थिरांक। किसका नाम है, केबी का नाम पक्ष, और केएफ का नाम क्या है, अग्र अभिक्रिया का वेग स्थिरांक। अग्र माने आगे, पक्ष माने होता है पीछे। अब यहाँ साम्य अवस्था में क्या होता है, यह भी कल के वीडियो में बताया गया था, साम्य अवस्था। तो साम्य अवस्था में जो है, साम्य अवस्था में जो है के एफ और के बी का मान आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो यहाँ लिखेंगे के एफ का मान जो है, आर एफ, ध्यान दीजिएगा, आर एफ का मान और आर बी का मान आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। किस अवस्था में, साम्य अवस्था में अग्र अभिक्रिया का वेग और पक्ष अभिक्रिया का वेग आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। अब यहाँ पर आर एफ का मान कितना है, यह मान को यहाँ पे नोट कर लेंगे, और आर बी का मान जो है मान को नोट कर लेंगे। तो आर एफ का मान क्या है, तो आर एफ का मान जो है के एफ है, कोष्टक में क्या है, ए है, पावर क्या है, एम वन है, और यहाँ पर बी है, पावर क्या है, एम टू है।
बराबर हो गया। अब यहाँ लिखेंगे के बी हो जाएगा, कोष्टक में क्या होगा, सी के पावर जो है एन वन होगा और क्या हो जाएगा, डी के पावर जो है एन टू हो जाएगा। तो ये लाइन भी आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे क्या लिखेंगे कि अब यह जो है के बी को नीचे भेज देंगे और यह वाला मान इसके नीचे भेज देंगे, तो क्या बनेगा, यहाँ लिखेंगे के एफ बटा क्या बनेगा के बी बराबर, और यहाँ क्या होगा, यहाँ पे इधर क्या बचेगा, सी के पावर क्या है एन वन है और यहाँ क्या है डी के पावर क्या है एन टू है बटा है, और ये नीचे आ जाएगा तो क्या बनेगा यहाँ पर ए का पावर क्या होगा एम वन और बी का पावर क्या होगा एम टू हो जाएगा। तो समझ में आ गया होगा। अब के एफ बटा के बी, याद रखिएगा के एफ बटा के बी किसके बराबर होता है, तो के एफ बटा के बी किसके बराबर होता है, वह के सी के बराबर होता है, क्योंकि के सी बराबर हम लोग पढ़े हैं, के सी बराबर होता है के एफ बटा क्या होता है के बी होता है। मतलब अग्र अभिक्रिया का वेग और पक्ष अभिक्रिया का वेग का अनुपात को साम्य स्थिरांक कहते हैं, इसे के सी से प्रदर्शित करते हैं। तो अब यहाँ पर के एफ बटा के बी को हटा देंगे और उसके स्थान पे क्या लिखेंगे, के सी लिख देंगे। तो अब अगला लाइन क्या बन जाएगा, तो यहाँ लिखेंगे के सी बराबर हो जाएगा। तो के सी बराबर क्या होगा, तो कोष्टक में क्या लिखेंगे, सी के पावर क्या होगा एन वन और डी के पावर क्या हो जाएगा यहाँ पर एन टू, पूरे का बट्टा हो जाएगा। और यहाँ लिखेंगे ए के पावर जो है एम वन और बी के पावर जो है क्या हो जाएगा एम टू हो जाएगा। तो समझ में आ गया होगा कि आज जो मान निकला ये किसका मान निकल गया, के सी का मान निकल गया। तो के सी का मान कैसे निकला आप सभी विद्यार्थी समझ लिए होंगे कैसे इस मान को निकाला गया। तो एक एक लाइन आपको बताया जा रहा है कि आप लोग को अच्छे से समझ में आ जाए, तो इसे अपने कॉपी में ज़रूर नोट कर लीजिए। अब इसी प्रकार एक एग्जाम्पल और दिया जाएगा जो आप सभी विद्यार्थी जरूर इसे अपने कॉपी में क्या कीजिएगा, हल करके नोट कर लीजिएगा। तो यहाँ लिखेंगे दो ए प्लस तीन बी और इसको गर्म करते हैं तो यह बन जाता है दो, यहाँ पे लिखेंगे तीन, क्या लिखेंगे तीन ए सी, क्या लिखेंगे तीन सी प्लस दो डी बन जाता है। याद रखिएगा जब दो ए प्लस तीन बी को गर्म करते हैं तो तीन सी प्लस दो डी बनता है। तो इसका जो है के सी की मान की गणना करना है, किसका, के सी का मान की गणना करना है। तो लिख देंगे यहाँ पर के सी का मान की गणना कीजिए, kc का मान की गणना कीजिए। तो अब इस kc का मान की गणना आप लोग जरूर कर लेंगे। कैसे किया जाएगा, तो ये जो ऊपर बताया गया है, जो यहाँ पे मान रहेगा वो पावर बन जाएगा, घात बन जाएगा। तो इसको आप लोग जरूर हल कर लीजिएगा और हल करके आंसर को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि इसका आंसर क्या आया है। तो आज का वीडियो कैसा था आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे यदि पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब और घंटी दबाना मत भूलिए, क्योंकि यह लाइव क्लास आपके लिए ही चलाया जा रहा है। तो मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।